क्योंकि फिश है जिसको लोग आते ही से उपडी में आते हैं मुझे पवसीर के लिए दिखाना है मुझे तो पवसीर हो गई है बर अचली वह पवसीर है ही नहीं वह है लेटिन के रस्ते के अंदर कटाव खास करके मूँ के पास उसके सड़नली वह हाड लेटिन आने से फट है और फटने के बाद रगड खाने के कारण रस्ता थोड़ा बार बार फटने के कारण छोटा होता जाता है और कभी कभी एक दो खून गिरती है जिसको खून की बून को देखे आप में समझता है कि यह पवसीर है अचली वह अंदर से फटा हुआ है फिशर के अंदर काफी हमारी भी बोलते हैं बट इसका फिश्टुला का इलाज है बट अगर किसी को फिशर है अंदर कटाव है तर्द हो रही है पौटी में तो सिर्फ दवाईयां अराम नहीं देंगी कुछ देट तक आप दवाईयां खाके या लगाकर अराम कर सकते हो बट दवाईयों से क्या ह अरिया दल्द का मुतरा और पीछे तो पाटी आई रही है वह तो उसको फाट दी जा रही है और वह तीरे दीरे सुन करके एक तरह से यह हो गया कि हमने यहां इंजेक्शन दे के सुन कर लिए और उपर से काट दिया तो ज्यादा टेंजरस हो जाता है तो दवाईयां लगा पाटाव है रस्ते में जहां प्रॉब्लम है उसको ठीक कर दिया जाए तो बहुत सारे केसे जो फिशर से फिस्टोला में गनवाट होते हैं यह जिन से फिशर में फिशर के कारण ग्रेजुली बवसी ड्वल्प होती है वो सब बच सकते हैं तो फिशर ज्यादा डेंजरस है इस पर दो नोमल जो ग्रेड बन ग्रेड टू आवरा से घुशर के निशानी है तो फिशर का इलाज बहुत जरूरी है तो प्रिवेंट फिशर के निशानी है पर हजार केस मेरे पास विस्टुल के आते हैं, तो 900 ज़्य जञदा पीशिटस के अंदर एक इस सिंटम है, पहले फिशर की प्राउब्लम थी, वह फिशर भी नहीं बोलेंगे, वह यह बोलेंगे कि पहले बवसित की प्राउब्लम थी, उसका ईलाज ले रहे थे, पर ईलाज क अगर फिशर टाइमली इडेंटिफाई करके उसका ट्रीटमेंट कर दिया जाए तो वह ठीक हो सकती है